अब तो मैं ये भी नहीं बोल सकता कि South Africa वाले चोक कर जाते हैं असल में ये लोग अपने फैंस के साथ जोक कर जाते हैं कल सेमी फाइनल में उनकी परफॉर्मेंस एक जोकी थी जिस पे South Africa को छोड़ कर सारी दुनिया हास रही है कल इंडिया में दो तरह के लोग थे एक वो लोग जो दूसरे सेमी फाइनल में South Africa को सपोर्ट कर रहे थे क्योंकि उनको उस्टेलिया से सक्त नफरत है या पिर वो उस्टेलिया के साथ फाइनल नहीं खेलना चाहते और उनको रिक्की पॉंटिंग का बदला पैट कमिन से लेना है मैं पहली वाली कैटेगरी में था South Africa वालों एक बात बताओ यार दिक्कत क्या है ने सीरिसली बूच रहा हूँ मुझे one on one बात करनी है तुमसे बवुमा को छोड़ कर किसी को भी भेशतो क्या दिक्कत है तुम लोगों को सेमी फाइनल से तुम्हारे यहां कोई डाकू अकू का नाम सेमी फाइनल है क्या वहाँ पर तुम लोगों की माता जी ने बच्पन में तुम्हें ये बोला है क्या कि सोजा बेटा वरना सेमी फाइनल आ जाएगा या फिर कोई हॉरर फिल्म होगी जिसमें किसी भूत प्रेत पिशाच का नाम सेमी फाइनल होगा, बताओ, कुछ तो बात है, अगर साउथ अफरीका से कोई देख रहा है तो मुझे बताए कि सेमी फाइनल और तुम्हारी क्रिकेट टीम का क्या चक्कर है, अचा चलो यह नहीं खुद नहीं करी, बाकी टीम के उपर करने के लिए छोड़ दी, खुद बिना रन बनाये वापस चले गए, लेकिन कहते हैं ना कि टीम अपने कप्तान को फॉलो करती है, इसलिए बाकी के बैटर्स भी अपने कप्तान को फॉलो करते हुए, वापस पविलेन जाने लगे, औ उस्टेलिया वालों की गेंदबाजी देखकर हसन रजा को एक बार फिर डाउट हुआ होगा कि लगता है, जो गेंद ICC अभी तक भारती गेंदबाजों को दे रहा था, वो सेमी फाइनल में गलती से उस्टेलिया के हाथ लग गई, बताइए पूरे टोर्नामेंट में आउ पार्टनर्शिप तो करी, लेकिन ट्रेविस हेड ने क्लासिम को बोल्ड मार कर दिखा दिया कि कोलकता के पिछ में स्पिनरों के लिए बहुत कुछ है, हाला कि पहली पारी के हाइलाइट डेविड मिलर ही था, वैसे तो वो किलर मिलर है, लेकिन कल वो राहूल ड्रवीड की डिपेंडेबल मिलर बन गए और साउथ अफरीका के लिए वन मैन आमी साबित हुए, उनके 116 गेंद में बनाये गए 101 रन की ही बदौलत थोड़ी बहुत इज्जत बच गई लॉर्ड बवूमा की, वरना कल रात को ही कोलकता से केप टाउन की उनकी टिकट गड़ जाती वह उस्ट्रेलिया को वही शुरुवात दे दी थी जो रोहिच शर्मा अब तक भारत को देते आये हैं, शर्मा जी के लड़गे के लिए तालिया मजनी चाहे वे, आपन पैन उनके, एक चोटे टार्गेड में से 60 रन जा चुकी थे और 44 और बाकी पड़े थे, हैड यहाँ पर और उस्ट्रेलिया वाले चोक हो जाएंगे, लेकिन मैं एक बार फिर से पूछना चाहूंगा साउथ अफरीका की जनता से कि बता दो कि तुम्हारा और सेमी फाइनल का क्या नाता है, क्यूंकि कैच के इतने सारे चांस बने, लेकिन सारे हाफ चांस दे, गेंद एक दो पहुचने से महरूम रह गई, मिस हो गया, इसका मतलब यह है कि भारत और उस्टेलिया एहमदाबाद में 19 नुवंबर को फाइनल खेलेंगे, जो लोग यह चाह रहे थे कि 2003 का बदला लिया जाए, तो लीजिए घड़ी आ गई है, 19 नुवंबर की रात को, या तो हमें प्रेंड बॉक्स में बताना, अगर नहीं हो तो साउथ अफरीका के लिए कुछ लिख कर चले जाना यार, इन लोग उने हद कर रखी है, मिलते हैं आप से कल एक और कड़क वीडियो के साथ, तब तक चैनल को सब्सक्राइब करेगा, फेस्बुक पे देखे हैं तो हमारे प